Hi guys, welcome back to food way to heart. तो न्यू ईयर स्टार्ट हो चुका है और साथ में ही हमारे सेलिब्रेशन भी, जो हम अपने घर में खुशियाँ बिखेरने के लिए करते रहते हैं। तो इन खुशियों में चार चाँद लगाएगी आज की हमारी ये रेसिपी। ये बहुत ही अमेजिंग वीडियो आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। इसमें हम आपको बिना अवन, बिना अंडा हम cake बनाएँगे और इसके लिए आपको बाहर से कोई भी सामान नहीं लाना होगा। इसे हम घर के तवे पर ही बनाएँगे। अगर तवा ना हो तो आप कढ़ाई में एंड कुकर में भी बना सकते हैं। एंड ना तो इसके लिए हमें मैदे की ज़रूरत होगी, ना ही किसी भारी चीज़ की। सूजी तो हम सबके घर पर रहती ही है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी वाला cake. इसके लिए ये हमने ली है एक कटोरी सूजी, जिसे हम मिक्सर में ग्राइंड करके फाइन कर लेंगे। हम इसे मिक्सर में चलाएँगे और ये देखिए हमने ये बिल्कुल बारीक कर ली है। अब हमने ये लिया है एक चौथाई कटोरी ये ऑयल, जो कि आप रिफाइंड ऑयल ले सकते हैं, जो भी ज़्यादा फ्लेवर वाला ना हो, यानी सरसों का तेल यूज़ ना करें। इसके अलावा ये देखिए, ये तीन चम्मच तेल हमने लिया है, इसे हमने डाल डाला है। और ये ऊपर देखिए, ये एक चौथाई कटोरी ही हमने ये दही भी कर्ड लिया है। आप भी एक कटोरी से सारे मेजरमेंट करें या फिर कप से कर लें। हम जैसे जैसे बता रहे हैं सारा कुछ क्वांटिटी में ऐसे ही लें तो आपका भी ये cake बहुत अमेजिंग बनने वाला है। इस तरह से इसे शेक करेंगे, इसे अच्छे से हिलाकर अब ये देखिए हमने हाफ कटोरी ये चीनी लेंगे एंड इसे मिक्सर में पीसेंगे। आप भी एक कटोरी या कप सेट कर लें एंड उसी से ही सारा मेजरमेंट करें। एंड स्टार्टिंग से एंड तक वीडियो में कोई भी स्टेप मिस ना करें, तभी आपका cake बहुत ही स्पंजी एंड टेस्टी बनेगा। ये देखिए हम इसमें ये चीनी मिला दी है इस तरह से। अब हम अब हम मिल्क लेंगे। ये सारा मटेरियल मैंने निकाल लिया है अच्छे से। अब इसमें हम इसे अच्छे से फेंट कर इसमें मिल्क मिलाएंगे। ये देख सकते हैं आप, जो हमारी शुगर थी वो अच्छे से घुल गई है। अब हम ये मिल्क ले रहे हैं जो हमने हाफ कटोरी लिया है। इस तरह से हाफ कटोरी मिल्क लेंगे एंड इसे फिर से हम फेंटेंगे। धीरे धीरे इसे मिलाते जाएंगे इसमें। ये देखिए, एक साथ ना मिलाएं।
धीरे धीरे इसे मिलाएं। ये देखिए, सारी जो शुगर थी वो मेल्ट हो गई है। अब हम इसी में ही ये हमारी जो सूजी ली थी हमने बारीक की हुई, इसे इसमें मिलाएंगे। यह सूजी जो थी हमारी, ये एक कप के करीब है। इसे धीरे धीरे हम चलाते रहेंगे इस तरह से। ये देखिए, 10-15 मिनट में ही ये हमारा cake का मटेरियल हम रेडी कर लेंगे। आप भी सारा मेज़रमेंट इसी तरह से लें तो आपको ज़रा भी परेशानी नहीं होगी, क्योंकि ये हम आपको बिल्कुल एग्जैक्ट सारा मटेरियल बता रहे हैं। धीरे धीरे cake के मटेरियल को मिलाएं। ये देखिए हमारा मटेरियल की कंसिस्टेंसी किस तरह की है। ये रिबन कंसिस्टेंसी में है, लेकिन इसे ज़्यादा पतला नहीं करना, यानी जैसे हम बता रहे हैं आपको, ये आप इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे ढककर। अब ये देखिए, ये रोटी बनाने वाला नॉर्मल तवा है जो कि लोहे का है। ये हम इस पर ये टाटा सॉल्ट जो आता है नॉर्मल, उसे हमने यूज़ किया हुआ है। ये टाटा सॉल्ट है, अगर आपका यूज़ किया नहीं है तो आप नया लें, नया पैकेट लाएं एंड उसे यूज़ करके एक डिब्बे में भरकर रख लें, क्योंकि ये हम बार बार इसे यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह से इसे इवनली स्प्रेड कर दें, ताकि जो इससे क्या होगा, इससे होगा ये जो हमारी हीट होगी वो चारों तरफ बराबर फैलेगी। अब ये हमारा है होम मेड अवन। अब हम जो cake का मटेरियल हमारा रेडी हो चुका है और ये हमारा है टिन। मैंने इसके लिए घर का स्टील का डिब्बा लिया है, आप भी घर से ही कोई डिब्बा ले सकते हैं। स्टील का हो तो ज़्यादा अच्छा है, वैसे एल्यूमिनियम में भी प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन उसमें cake थोड़ा सा कलर डार्क का हो जाएगा, क्योंकि ये कि हमारा तवा है तो ये हीट जो है इस पर ज़्यादा आएगी। हीट ज़्यादा आने से जो एल्यूमिनियम होती है उसमें जल्दी वो गर्म हो जाता है। तो ये देखिए, मैंने इसके लिए कोई बटर पेपर भी यूज़ नहीं किया। ये नॉर्मल कॉपी के पेज को कट करके नाप लेकर हमारे टिन का हमने इस पर बिछा दिया है और उसके ऊपर एंड नीचे हमने ये ग्रीसिंग कर दी है ऑयल से। हमने घी नहीं लिया क्योंकि ये विंटर है और घी जम जाएगा, तो हमने ऑयल ही यूज़ किया है। आप भी इसके लिए कोई भी रिफाइंड ऑयल यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, इसे ग्रीस करने के बाद हमारा जो मटेरियल है इसमें हम अब मिलाने जा रहे हैं।
पहले तो इसकी कंसिस्टेंसी देख लीजिए आप कैसी है। ये थोड़ा अब वो हो गया है, गाढ़ा हो गया है। एंड देखिए, ये मैं इसमें मिला रही हूँ बेकिंग पाउडर। एंड इसे आप ले लीजिए तीन बटा चार टीस्पून, यानी छोटी चम्मच का हम पौना ले लेंगे। अब ये देखिए, हम अब इसमें डालने जा रहे हैं बेकिंग सोडा। ये देखिए, ये हमने लिया है एक वन फोर्थ टीस्पून, यानी चौथाई चम्मच छोटी। ये भी डाल लेंगे इसमें। अब हम इसको अच्छे से मिलाने के लिए इस पर दो तीन चम्मच, दो चम्मच ही ये दूध ले लेंगे। ये देखिए, एंड इसमें हल्का सा मिला देंगे इतना। अब इससे ये होगा कि हमारे मटेरियल में ये इवनली स्प्रेड हो जाएगा। ये मिला रहे हैं ऊपर ऊपर। अब हम इसे धीरे धीरे मिलाएंगे। गलती से भी आप इसे तेज़ी से ना फेंटें, नहीं तो cake ख़राब हो जाएगा। इसे बिल्कुल धीरे धीरे करें इस तरह से, एंड एक ही एक ही दिशा में करेंगे इस तरह से। एक ही दिशा में करने से ये होगा हमारा cake जो होगा फूलेगा, अच्छे से स्पंज बनेगा एंड साथ ही बीच से बैठेगा नहीं। अब हम इसमें ये फ्रूटी डालेंगे और धीरे से इसे मिलाने के बाद हम इसे टिन में डाल देंगे। बस अब ज़्यादा ना हिलाते हुए बस इतना होना चाहिए कि सामान मिल जाए। एंड इसे हम ये डाल रहे हैं हमारे टिन में। अब नीचे करके इसे टिन में उड़ेलेंगे। अगर हम ऊपर से डालेंगे तो जो बेकिंग सोडे ने इसमें हवा क्रिएट की है वो ख़त्म हो जाएगी एंड इसका स्पंज नहीं बनेगा अच्छे से। तो इसे बिल्कुल नीचे करके धीरे से डाल देंगे, ऊपर से ज़्यादा नहीं गिराएंगे। ये देखिए, अब इसे टैप करेंगे ताकि जहाँ पर अंदर ज़्यादा हवा क्रिएट हो गई हो बबल्स में वो निकल जाए। इस तरह टैप करते हुए ये अवन गर्म हो चुका है। इसे हमने प्री हीट किया है टेन मिनट्स मीडियम फ्लेम पर। आप भी दस मिनट गर्म करेंगे मीडियम फ्लेम पर। एंड उसमें अब ये देखिए, टिन को उसी टाइम हमें बेकिंग सोडा और वो डालकर रखना है। ये मैंने इसे ध्यान से रखें, इसमें हाथ जल सकता है, इस तरह से रख देंगे। आप ये देख सकते हैं हमारे cake को ये टेन मिनट्स फिफ्टीन मिनट्स हो चुके हैं एंड उसमें मैं ये फ्रूटी डाल रही हूँ। जब भी आपका cake ट्वेंटी मिनट्स हो जाए तो उसमें खोलें एंड ऊपर फ्रूटी डाल दें। अगर आप फ्रूटी पहले डालेंगे तो अंदर चली जाएंगी, इसीलिए हमने cake को आधा बेक करने के बाद अगर हमें फोर्टी फाइव मिनट लगते हैं तो उसके हाफ पर हमने इसे निकाल के इसमें ये फ्रूटी हमने स्प्रेड कर दी है। एंड आप देखिए ये मुझे हो चुके हैं फोर्टी फाइव मिनट्स एंड मैंने इसमें ये फोक को डाला एंड देखिए क्लीन निकला है। इसका मतलब है cake रेडी हो चुका है। पर ठहरिए, हमें cake उसी टाइम नहीं निकालना है। इस cake को हमें ठंडा होने देना है वहीं पर। एंड जब ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद ही इसे डिमोल्ड करेंगे। ऐसा करने से ये होगा कि हमारा cake टूटेगा नहीं एंड बिल्कुल वो अच्छे से, ये देखिए, ये अच्छे से डिमोल्ड हुआ है। अगर हम जल्दी मचाएंगे एंड गर्म में उसे निकालेंगे तो आपका cake फट सकता है एंड बिखर सकता है। मार्केट के cake हम जब भी लाते हैं वो उसी टाइम बने हुए नहीं होते हैं। इसको रखने के बाद आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं तो ये और ज़्यादा, लेकिन मैंने फ्रिज में, फ्रीज़र में नहीं रखा है, इसीलिए मेरा अभी बिल्कुल फ्रेश है। आप देख सकते हैं, इसीलिए अच्छे से आपको ये जमा हुआ नहीं लग रहा, क्योंकि अगर हम इसे फ्रिज में रख देंगे तो ये बहुत अच्छे से कटेगा ये cake. लेकिन आप देख सकते हैं इसकी स्पंज एंड जो जाली नेट बनी है इसमें वो कितने अच्छे से बनी है। एंड खाने में भी यकीन मानिए ये बहुत टेस्टी बनेगा। अगर हम घर पे इतने सस्ते में एंड इतने कम समय में और इतने अच्छे सामान से cake बना सकते हैं तो मार्केट से क्यों लें? क्योंकि जो बाज़ार से सामान ना लाते हैं हम वो हाइजीनिक भी नहीं होता है। घर में इसे हमने कितने अच्छे से बिल्कुल प्योर सामान से बनाया है। तो आप देख सकते हैं इसमें स्पंज किस तरह से है। मैं ज़्यादा देर नहीं लगा पाई, मैंने आपको जल्दी से फ्रेश ही कट करके आपको शो कर दिया है। जिस तरह से हमने स्टेप वाइज आपको बताया है, आप उसी तरह से अगर cake बनाएंगे, इसको एक एक स्टेप को ध्यान में रखते हुए सुनकर आप बनाएं तो आप देखेंगे आप ये cake घर पर बिल्कुल ओरिजिनल फॉर्म में बना लेंगे एंड देखने वाले हैरान रह जाएंगे। तो आप भी इसे बनाइए, खुद भी खाइए, अपनों को भी खिलाइए। Bye, take care.